हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आज हम लोग JAC board class 7 का अगला weekly test का वेरी वेरी important Question देखने वाले हैं। अगला weekly test आप लोगों का 4 November को होने वाला है और उस दिन sanskrit का और SST का weekly test होगा। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को sanskrit का वेरी वेरी important Question बताऊंगा और कुछ देर बाद मैं आप लोगों को SST का भी important Question दे दूंगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिएगा, वहाँ पर आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उसमें सभी क्लास का मिल जाएगा आपको important Question. Class 7 का भी 4 November का सोशल साइंस का important Question मिल जाएगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। आप लोगों के लिए मैं काफ़ी सारा वीडियो अपलोड करते रहता हूँ, इसलिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और टेस्ट से पहले मैं कोशिश करूँगा आप लोगों के लिए और एक सेट अपलोड कर दूँ, जिससे आप लोगों का टेस्ट काफ़ी अच्छी तरीके से मक्खन के जैसे हो जाएगा। तो चलिए बिना देरी के हम लोग Question की ओर बढ़ते हैं। देखिए चैप्टर 8 सुवचनानि, सुंदर वचन, यहाँ से आप लोगों से Question पूछा जाएगा। पहला Question देखिए, सर्प किम पिबति, सांप क्या पीता है। पहला ऑप्शन है पवनम, दूसरा जलम, तीसरा दुग्धम, चौथा रक्तम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चैप्टर के अनुसार ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा पवनम। फिर देखिए सेकंड Question, यह क्रियावान स किम कथयते। पहला ऑप्शन है धूर्त, दूसरा पंडित, तीसरा मूर्ख, चौथा शटः। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा पंडितः। फिर देखिए नेक्स्ट तीसरा नंबर, केन सिद्ध्यंति कार्याणि, केन सिद्ध्यंति कार्याणि। तो पहला देखिए मनोरथेन, दूसरा उद्यमेन, तीसरा आलस्येन, चौथा धनेन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा उद्यमेन। फिर देखिए नेक्स्ट अगला 4 नंबर, क हंस मध्य न शोभते। पहला ऑप्शन देखिए बकः, दूसरा कपोतः, तीसरा काकः, चौथा शुकः। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला बकः। इसे आप याद कर लीजिएगा, important Question है। अब बढ़ते हैं अगला Question की ओर। देखिए उद्यमेन कानि सिद्ध्यन्ते। पहला ऑप्शन देखिए क्षेत्राणि, दूसरा कार्याणि, तीसरा मित्राणि, चौथा चरित्राणि। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा कार्याणि, उद्यमेन कार्याणि सिद्ध्यन्ते। फिर देखिए नेक्स्ट 6 नंबर, किम न ब्रूयात, किम न ब्रूयात। पहला ऑप्शन देखिए अनृतम, दूसरा ऋतम, तीसरा प्रियम, चौथा सत्यम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला अनृतम। फिर देखिए नेक्स्ट अगला सात नंबर, सात नंबर का Question देखिए, सात नंबर का Question है वृक्षो रक्षति रक्षिता से, रक्षा किया हुआ वृक्ष रक्षा करता है। तो चलिए देखते हैं हम लोग 7 नंबर के सत्य पुरुष इव आचरन्ति। पहला ऑप्शन है वृक्ष, दूसरा साधव, तीसरा मानव, चौथा जंतव। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला वृक्ष। फिर देखिए नेक्स्ट आठ नंबर, के अचरा संति, कौन नहीं चल सकता है? पहला देखिए खगा, दूसरा मृग, तीसरा नर, चौथा वृक्ष। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा वृक्ष। फिर देखिए नेक्स्ट अगला नौ नंबर, वृक्ष केशाम उपकारम कुर्वन्ति, साधूनाम पशूनाम प्राणिनाम पक्षिणाम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, वृक्ष सभी प्राणियों के लिए उपकार करता है। फिर देखिए नेक्स्ट दस नंबर, सर्प कुत्र वसंती, सर्प कहाँ रहता है? वृक्षे, पर्वते, वृक्षमूले, गृहे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, वृक्षमूले, वृक्ष के जड़ में। फिर देखिए नेक्स्ट अगला ग्यारह ग्यारह नंबर, पुष्पेशु के वसंती, पुष्पेशु के वसंती, पुष्प में कौन निवास करता है? कीटा या भृंगा, तीसरा ऑप्शन है पतंगा, चौथा ऑप्शन है सुगंधा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा भृंगा। इसे आप याद कर लीजिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट बारह नंबर, वृक्षस्य शाखासु के वसंती, वृक्षस्य शाखासु के वसंती वानर, मधुमक्षिका, खगा, सर्पा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा खगा। इन सभी Question को आप याद कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट Question है। हम लोग बढ़ते हैं कुछ सब्जेक्टिव Question की ओर। देखिए आप लोगों से पांच सब्जेक्टिव Question पूछा जाएगा। यहाँ पर हम लोग पांच देखेंगे और सभी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। पहला देखिए, आम अथवा न माध्यम उत्तरत, हाँ या ना के माध्यम से उत्तर देना है, सही गलत बताना है। क नंबर देखिए, वृक्ष अस्माकं जीवनम सन्ति, वृक्ष हमारा जीवन है, सही या गलत? आम के लिए सही और न के लिए गलत है, तो ये तो बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर आम हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट, वृक्ष परोपकारम कुर्वन्ति, वृक्ष परोपकार करता है, ये भी सही है, तो यहाँ पर आम हो जाएगा। ग नंबर देखिए, वृक्ष अचरा संति, वृक्ष चल नहीं सकते हैं, ये भी सही है, तो यहाँ पर आम हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर, पाटल वृक्ष फल अस्ति, पाटल वृक्ष फल है, यह गलत है, तो यहाँ पर न हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट, वृक्षेषु प्राणा न भवन्ति, वृक्ष में जान नहीं होता है, ये भी गलत है, तो यहाँ पर न हो जाएगा। इसको आप याद कर लीजिएगा, एक बार पढ़िएगा तो याद हो जाएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग सेकंड Question की ओर। एक पदन उत्तरत, एक पद में उत्तर देना है, ये आप लोगों का एमसीक्यू में भी आ सकता है और सब्जेक्टिव में भी आ सकता है, अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। क नंबर देखिए के सप्तपुरुषा इव आचरन्ति, तो इसका आंसर हो जाएगा वृक्षा। फिर देखिए नेक्स्ट ख नंबर, के अचरा संति, कौन नहीं चल सकते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा वृक्षा। फिर देखिए ग नंबर, वृक्षा केशाम उपकारम कुर्वन्ति, वृक्ष किसको, वृक्ष किसके प्रति उपकार करते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अस्माकम, हमारे प्रति उपकार करते हैं। फिर देखिए घ नंबर, सर्प कुत्र वसंती, सांप कहाँ रहते हैं, तो जड़ में, मूल में, वृक्ष मूले। तो ये तो हमने एमसीक्यू में भी देखा था, वही है, थोड़ा सा अलग से यहाँ पर आप लोगों को लिखना है आंसर। देखिए अंगा नंबर, पुष्पेशु के वसंती, पुष्प में कौन निवास करता है, तो भ्रमरा, भ्रमरा पुष्प में निवास करता है। तो इन सभी को आप याद कर लीजिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट तीसरा नंबर, पूर्ण वाक्य उत्तर, इस तरीके से भी आपका क्वेश्चन आ सकता है। क नंबर देखिए, वृक्षा कथम फलंती, वृक्षा कथम फलंती, तो इसका उत्तर देखिए वृक्षा परार्थाय फलंती। फिर देखिए ख नंबर, वृक्षा के प्राणिनाम उपकारम कुर्वन्ति, तो इसका उत्तर देखिए वृक्षा पत्रे पुष्पे फले छायाभि काष्ठे च प्राणिनाम उपकारम कुर्वन्ति। इसका आप, आप लोग याद कर लीजिएगा। वृक्ष कैसे कैसे उपकार करता है, देखिए फल देता है, फूल देता है, छाया देता है, लकड़ी देता है, इस तरीके से प्राणियों की के लिए उपकार करता है वृक्ष। फिर देखिए नेक्स्ट ग नंबर, पुष्प वृक्ष के संति, तो पुष्प वृक्ष का नाम बताना है कुछ कुछ पुष्प वृक्ष। देखिए कुंद, दूसरा कदम्ब, पाटल, मंदार, परिजातादय, फिर देखिए पुष्प वृक्ष संति। इन सभी को आप लोग याद कर लीजिएगा, important Question है। फिर देखिए चार नंबर, चार नंबर का क्वेश्चन है, मंजसात उचित पदम चित्वा रिक्त स्थान पूर्तिम कुरुत। तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया है इसको चुनना है और यहाँ पर जो खाली स्थान है यहाँ पर भरना है। क नंबर देखिए, वृक्षाणाम खाली स्थान अवश्यमेव कर्तव्यम, तो वृक्ष संरक्षणम, वृक्ष का संरक्ष-, संरक्षण करना, रक्षा करना हमारा कर्तव्य है। फिर देखिए ख नंबर, वृक्षाणाम खाली स्थान कीटम वसंती, तो यहाँ पर वृक्षाणाम वृक्ष में यहाँ पत्रेषु कीट वसंती। फिर देखिए नेक्स्ट ग नंबर, वृक्ष खाली स्थान कथयन्ते, वृक्ष खाली स्थान कथयन्ते, तो यहाँ पर हो जाएगा अचर, यहाँ पर अचर लिखना है। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर, वृक्षा वायुम खाली स्थान कुर्वन्ति, तो शुद्धम हो जाएगा, वृक्ष वायुम शुद्धम कुर्वन्ति। फिर देखिए अंगा नंबर, अस्माकं खाली स्थान वृक्षे अति समृद्ध प्रदेशे अस्ति, तो यहाँ पर झारखंड प्रदेश आंसर हो जाएगा, अस्माकं झारखंड प्रदेशे वृक्षे अति समृद्ध प्रदेशे अस्ति, हमारा झारखंड पेड़ पौधों को लेकर काफ़ी समृद्ध है। तो चार नंबर का हो गया। तो चलिए हम लोग लास्ट Question देखते हैं। ये Question भी इंपॉर्टेंट है, प्रश्न बनाना है। देखिए चार नंबर, रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। तो इसका क नंबर देखिए, यहाँ पर जहाँ पर लाइन खींचा गया है इसको बदल कर यहाँ पर Question निर्माण करना है। क नंबर देखिए, यह क्रियावान स पंडितः, तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा क पंडितः। फिर देखिए ख नंबर, न ही सुप्तस्य सिंहस्य, तो यहाँ पर सुप्तस्य में लाइन खींचा गया है तो इसका उत्तर देखिए न ही कीदृश्य सिंहस्य। फिर देखिए ग नंबर, यदि शांति गुना पुंसाम, तो यहाँ पर यदि शांति के पुंसाम हो जाएगा। फिर देखिए घ नंबर, सर्प पिबंती पवनम, तो यहाँ पर सर्प में लाइन खींचा गया है तो के पिबंती पवनम आपको कर देना है। फिर देखिए नेक्स्ट अंग नंबर, सत्यम ब्रूयात, तो यहाँ पर सत्यम में लाइन किया गया है इसलिए किम ब्रूयात हो जाएगा, किम ब्रूयात। तो इस तरीके से आज मैंने class 7 का sanskrit का 4 November का very very important question complete कर दिया। सभी को आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा और थोड़ी देर बाद मैं आप लोगों के लिए सोशल साइंस का भी अपलोड कर दूंगा, उसे देखना मत भूलिएगा। और कोशिश करूंगा टेस्ट से पहले आप लोगों के लिए और एक सेट अपलोड कर दूं, जिससे आप लोगों का जो टेस्ट है बिल्कुल मक्खन के जैसे क्लियर हो जाएगा और आपका 40 आउट ऑफ 40 मार्क्स आराम से आ जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching video, have a good day.